ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। क्या है आज की खबर? आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो खबर यह है कि बाजार हो गया है धड़ाम, और ऐसा धड़ाम हुआ कि इन्वेस्टर्स का 10 लाख करोड़ स्वाहा हो गया, यानी कि डूब गया। वैसे आपको याद होगा कि इससे पहले बजट के दिन भी बाजार गिरा था, लेकिन उसके बाद उसमें सुधार देखा गया था। तो क्या एक बार फिर से ऐसा ही होगा? एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं ये तो बताएंगे ही, लेकिन साथ ही ये भी बताएंगे कि अगर आप भी बाजार का हिस्सा हैं तो आगे किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको ये भी जानना जरूरी है कि आखिर बाजार गिर क्यों गया और आगे सुधार के क्या आसार या क्या गुंजाइश बनती है। हालांकि ऐसा नहीं है कि भारत का ही शेयर बाजार गिरा है। जापान में निक्केई 4200 अंक नीचे गिर गया, फ्यूचर्स में कारोबार को बंद कर दिया गया, तो कोस्पाई में लोअर सर्किट लग चुका है। अब इसकी दो वजह है। एक तो अमेरिका के हालात, भले ही अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव का जोर चल रहा है, लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका की अगर बात करें तो हालत बड़ी खराब है। तीन साल के सबसे हाईएस्ट पीक पर अनएम्प्लॉयमेंट रेट चल रहा है। जॉब का वहां पर बड़ा टूटा हो गया है। अब जाहिर है नौकरी अगर नहीं है तो महंगाई भी पीक पर है और मंदी भी आएगी। हालांकि मंदी अभी आई नहीं, लेकिन डर तो यही है कि अगर मंदी आई तो मार्केट और गिर जाएगा, और यही डर अभी से मार्केट को इफेक्ट कर रहा है, असर डाल रहा है। अच्छा, दूसरी वजह है मिडिल ईस्ट के हालात जो सुधरने के बजाय और बिगड़ते ही चले जा रहे हैं। हमास चीफ हनिया की मौत के बाद ईरान तमतमाया हुआ है और इसराइल पर हमले की तैयारी कर रहा है, यानी कि यहां पर टेंशन अपने पीक पर बना हुआ है। और जहां से तेल आता है अगर वहीं टेंशन हो जाएगी तो तेल से मार्केट पर तो असर पड़ेगा ही। यहां भी यही हो गया। उधर येन के चक्कर में भी बड़ा खेल हो गया। बात यह है कि पिछले कुछ हफ्ते में जापान की करेंसी येन में आई मजबूती ने सबको चौंका कर रख दिया। डॉलर के मुकाबले येन की कीमत गिरकर 38 साल के निचले स्तर पर पहुंच गई थी। इसके बाद जापान के सेंट्रल बैंक ने येन को सहारा देने के लिए कई सारे कदम उठाए। इससे पिछले 10, अ, हफ्तों की अगर बात की जाए तो येन करीब 10% चढ़ चुका है और इसका भी direct effect global financial market पर पड़ा है। बात दरअसल यह है कि सबसे ज्यादा ट्रेडर्स कैरी ट्रेड के लिए येन में कर्ज लेते हैं और ले रहे हैं। इसकी वजह से येन में उतार चढ़ाव कम होता है। ट्रेडर्स ये मानकर दरअसल चलते हैं कि जापान में इंटरेस्ट रेट नाम मात्र का होगा, लेकिन इस बार स्थिति अचानक से उलट गई। जापान के सेंट्रल बैंक ऑफ जापान ने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया और उससे आगे भी इंटरेस्ट रेट बढ़ाने का संकेत दे दिया। अब कैरी ट्रेड किसे कहते हैं यह भी जान लीजिए कि कैरी ट्रेड की वजह से इफेक्ट क्या हुआ। कैरी ट्रेड का मतलब यह है कि ट्रेडर उस बाजार से कर्ज लेते हैं जहां पर इंटरेस्ट रेट, रेट कम होता है और फिर इन्वेस्ट उस बाजार में जाकर करते हैं जहां इंटरेस्ट रेट ज्यादा होता है। इस मामले में जापान पर ट्रेडर हमेशा से भरोसा करते आए, लेकिन जापान के सेंट्रल बैंक ने येन को बचाने के लिए जो कदम उठाए उससे मार्केट में मच गई खलबली और ट्रेडर्स ने कैरी ट्रेड के अपने सौदे काटने शुरू कर दिए। अब जाहिर सी बात है कि होना ही था ये सब कुछ। अब आपके मन में ये सवाल होगा कि भैया ये सब तो ठीक है, ये तो हम देख ही रहे हैं, लेकिन कल क्या होगा, कल का क्या, आगे क्या होने वाला है, कोई सुधार होगा नहीं होगा, इस पर अब आते हैं। बात यह है, खबर आ रही है कि ईरान कभी भी इजराइल पर हमला बोल सकता है, पूरी तैयारी है, मिसाइल वगैरह तैनात हो चुकी है और हिजबुल्लाह ने तो अटैक शुरू भी कर दिया। अब यह जानने की जरूरत क्यों है? आलम यह है कि अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और भारत सारे देशों की तरफ से अपने नागरिकों को लेफ्ट द लेबनान यानी कि लेबनान छोड़ने की एडवाइजरी जारी कर दी गई है। इसके अलावा इंडियन एम्बेसी जो है उसकी तरफ से सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट करके लिखा गया कि भारतीय लोगों को जरूरी ना हो तो फिलहाल लेबनान जाने से बचना चाहिए। जो भी लोग लेबनान में हैं वो सतर्क रहें, ज्यादा मूवमेंट ना करें और इंडियन एम्बेसी से जुड़े रहें। किसी भी इमरजेंसी में एम्बेसी को खबर करें। तो ये तो हालात हो गए मिडिल ईस्ट के, जो बता रहे हैं कि आगे और भयंकर युद्ध छिड़ने वाला है। लेकिन क्या मार्केट पर इसका असर होगा? तो बाजार के जानकार बता रहे हैं कि ग्लोबली जो कुछ भी चल रहा है, चाहे वो ब्रिटेन में जो हालात हो रहे हैं उसकी बात करें, मिडिल ईस्ट की बात करें, रशिया और यूक्रेन की बात कर लें, अमेरिका की मंदी की बात कर लें, या फिर सोमवार को जो बांग्लादेश में भी जो कुछ हुआ उसकी बात कर लें कि शेख हसीना छोड़कर चली गई, ये दुनिया में अभी काफी उठापटक चल रही है और इसकी वजह से बाजार में उतार चढ़ाव खूब बना रहने वाला आगे भी और बढ़ भी सकता है। मायने आप समझ गए होंगे, यानी कि सोच समझ कर काम करना है। इसके अलावा अगर एंट्री करनी भी है तो अभी थोड़ा सा रुक जाना बेहतर है। जब कोई बड़ा और अहम लेवल आता है तो फिर इसमें आप अपना काम कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडिंग की लत अगर लगी हुई है तो दिन भर खरीदी बिक्री का अगर काम चलता रहता है तो दूरी बनाना सही है। नया पैसा भी इन्वेस्ट करने से पहले वो दुर्घटना से देर भली कहते हैं ना, उस बात को याद कर लेना चाहिए। यानी कि कुल मिलाकर संयम की जरूरत है, संयम के साथ काम करने की जरूरत है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे। लेकिन आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं।